तो साल 2023 का एक और मन्थ निकल चुका है और हमको दे गया है एक और मन्थी एवी रिपोर्ट येस, we are talking about September month festive season शुरू होने वाला है और ये time automobile industry के लिए बहुत ज़्यादा important माना जाता है सेल पे घोध यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं चलिए आज किस वीडियो में आपको बताते हैं कि September month में किसने बाजी मार ली है और कौन सी EV company रह गई है सबसे पीछे अपने electric two-wheeler को सेल करने में लेकिन उसे पहले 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 अगिन दबाकर power talks को subscribe जरूर कर लीजे ताकि आप रहे power updated तो चलिए आज किस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं top 5 companies के बारे में जिनोंने सेल किये हैं सबसे जादा electric scooters September month में तो यहाँ पर सबसे पहले बात करने वाले हैं number 5 की तो number 5 पर है impaired vehicles जिनोंने September month में सेल कर दिये हैं 4,190 electric scooters अगर हम इस sale को compare करें अगस्त मन से तो इन्होंने अगस्त मन में sell out किये थे 3,698 scooters यहाँ पर आपको growth देखने के लिए मिलती है 13.3% की और इसी के साथ आज आपको पता देते हैं इनका market share जो की है 7% तो चलिए जादा अच्छी growth तो नहीं बोलेंगे लेकिन हाँ growth हुई तो से अब यहाँ पर बात करते हैं number 4 की तो number 4 पर आ चुका है Bajaj Auto तो September month में इनोंने sell out किये है 7,045 electric scooters अगर इनका comparison कर लेते हैं August month से तो यहाँ पर 6,575 electric scooters की sale इनोंने की थी और overall growth की अगर हम बात करते हैं तो 7.15% इनकी growth देखने के लिए मिल जाती है यह भी quiet enough है इतनी ज़्यादा growth देखने के लिए नहीं मिले लेकिन हाँ कांग चलाओ growth यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है वोज़ता है festive season में यह growth और भी अच्छी हो जाए साथ में इनका जो market share है वो है 11% का तो चलिए अब चलते हैं नमबर 4 से नमबर 3 पर तो यहाँ पर आ चुका है Ather Energy जिनोंने sell out किये हैं 7109 electric scooter येस ज़्यादा difference यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिलता बजाज आटो और Ather Energy में बहुती माइनर सा difference है जिसके विज़े से Ather Energy जो है वो number 3 पर आ गई है लेकिन now अब इनोंने sell out किये हैं 7109 electric scooter यानी growth जो है वो minus में है minus 0.28 जबकि आपको बता दे कि Ather Energy अपने electric scooters में update लेकर आई थी एक new electric scooter Ather 450X भी आपके लिए लेकर आई थी लेकिन यहाँ पर ज़्यादा growth देखने के लिए नहीं मिल रही है आपके लिए कुछ और new updates आने वाले हो फ्यूचर में और इनके market share की बात कर लेते तो 11% income market share है अब बात करेंगे number 2 की तो as usual काफी टाइम से TVS iCube number 2 पर बना हुआ है it's been a long time कि TVS iCube ने अपनी यह position को maintain किया हुआ है September month में इन्होंने sell out कर दिये 15,512 electric scooters को और August month की बात करते है तो इन्होंने sell out किये थे 15,471 electric scooter यहां पर major difference देखने के लिए नहीं मिला है इनकी भी sale report में August month के comparison में यहां पर जो इनकी growth हुई है वो बहुत ही minimal सी growth है 0.27% की और market share की बात कर लेते हैं तो 24% market share इनका है अब बात करेंगे number one की तो यहां पर पिछले 9 महीनों से एक ही electric vehicle company का राज है that is Ola Electric इन्होंने sell out किये September month में 18,635 electric scooter लेकिन एक twist है इन्होंने August में sell out किये थे 18,718 electric scooter yes तो यहां पर इनकी growth माइनस में चल रही है minus 0.44% और इनका market share अभी जादा है as compared to other companies जिनके बारे में हमने आपको बताया 29% इनका market share है तो September month की बात करते हैं तो September month में जादा sale नहीं हुई है बलकि यह sale declined हुई है 1.51% से और total sale की बात करें जो इस मन्त रही है वो है 57,824 electric vehicle की जो figure था last month 56,961 अब यह sale जो decline हुई है उसके कहीं ना कहीं reason हो सकते है supply chain में disruption, component की shortage और इंपक्ट पड़ा है ongoing semiconductor prices पे यह reason हो सकते हैं कि जिनकी वज़े से इनकी sale जादा नहीं हुई है लेकिन हाँ कुछ companies जो हैं उन्होंने काफी अच्छा perform किया है जब से टीवेज, बजाच, इंपेर, हीरो, और रिबॉल्ट अब यह देखना होगा कि festive season में इनकी sale पे क्या effect पड़ता है यह जानने के लिए आप बने रहें power talks के साथ इस video को like करे, share करे और ऐसे ही देखते र लेकिन है